यह मोथा का पौधा है और इसकी मैं कुछ आयुर्वेदिक प्रयोग बताऊँगा। यह सभी जगह मिल जाता है आसानी के साथ। तो मैं इसकी कुछ जड़ी बूटियाँ बताता हूँ। मलेरिया हो गया हो किसी भी प्रकार से आपको विषम ज्वर जो मलेरिया बोलते हैं तो आपको इस मोथा को लेना है और गुड़ची लेना है, आंवला लेना है। इसका क्वाथ बना करके आप उसमें शहद मिलाकर पीने से मलेरिया का जो बुखार होता है उस बुखार को यह उतार देता है। और इसकी जो कंद होता है अत्यंत सुगंधमय होता है। और गिलोय, सौंठ, मोथा और परपट, इसको जिसको पीत पापड़ा भी कहते हैं, इसका क्वाथ बना लीजिए। इसके पीने से पीत ज्वर होता है, जो पीत के ये से बुखार होता है, उसमें लाभ होता है। उसमें सौंठ और जैसे कि अड़ूसा, मोथा और क्वाथ पीने से जो कफ, जो प्रकृति का जो रोग होता है, ज्वर होता है, उसमें भी यह रामबाण काम करता है, इसमें किसी प्रकार संदेह नहीं। और जैसे आमवात जो दर्द होता है उसमें भी इस कंद को पीस करके उस गांठों में आमवात के जगह लगाने से दर्द का निवारण करता है। तो ये मोथा सर्वस्व भारत में मिलने वाली है, आप इसको पहचान कीजिएगा। और आँखों में भी कुछ गड़बड़ी हो जाए तो इसके कंद को धो साफ करके घी में भूंज करके पानी के साथ घिस करके रातों में अंजन करने से नेत्र के समस्त जो रोग होते हैं वह पूर्ण रूप से लाभ होता है और फायदेमंद होता है। और इसी तरह से जैसे श्वास है, खांसी खांसी है, इस रोग में आप क्या कीजिएगा, आपको सौंठ लेना है, हरड़ लेना है और मोथा, इन मोथा को द्रव्य को मस्त पीस लीजिएगा इस औषधि को और इसको पाउडर बना लीजिए। और एक ग्राम की मात्रा में पाउडर लेना है और उसमें गुड़ मिला करके खाने से किसी भी प्रकार का आप में श्वास और खांसी जैसा रोग हो गया हो उसको यह पूर्ण रूप से आराम पहुंचाता है। और कैसे भी आपको पेट भी पेट संबंधित गड़बड़ी हो गया हो तो इस मोथा और पीत पापड़ा का क्वाथ बनाकर पीने से कैसा भी पेट का जो पाचन क्रिया नहीं हो रहा हो, आम दोष जैसे रोग हो गए हों, उसमें भी यह अत्यंत लाभकारी है। और यह कई प्रकार के जैसे कुष्ठ रोग में इसका भी प्रयोग होता है और इसके जड़ को पीस कर लगाने से घाव जल्दी भरता है और अर्ध कपारे जैसे रोगों में भी यह अत्यंत लाभकारी वनौषधि जड़ी बूटी है। तो इसका प्रयोग करके आप लाभ ले सकते हो। और काल में गिलोय और जो सौंठ होता है, चिरायता है, इसका क्वाथ बना लीजिए पीत पापड़ा और मोथा मिला करके। इसको पीने से कैसा भी बुखार हो या तो क्वाथ नहीं बना सकते तो आप इसको शीत कषाय बना करके सेवन करने से आपके कैसे अंदर रोग हो उस रोग को यह मिटा देता है। यह भारत भूमि में सर्वत्र मिलने वाली जड़ी बूटियाँ हैं।
और यह इसके कंद को पीस कर लगाने से आमवात जो दर्द होता है उसमें भी यह अत्यंत लाभकारी है। तो मेरे भाई बहन इसका प्रयोग करके लाभ ले सकते हो। हरिओम।